एज चवदा से 25 साथ और खास कर 12, 13 उड़ जवदा वो एज जब हम प्यूबर्टी में इंटर करते हैं प्यूबर्टी यानि की योव नवस्ता इस एज में हमारी बोडी में कई सारे हार्मोनल चेंजेस होने लगते हैं जैसे कि हमारी आवास थोड़ी बाहरी होने लगती है अपोजेट जेंडर के लिए अट्रेक्शन बढ़ने लगता है यहीं शोट हमारा बच्पन खतम होने लगता है और हम बच्चे से एडल्ट बनने लगते हैं कई सारे चीज़ें में बहुत ही परिशान करती हैं कई सारे चीज़ें से हम बहुत ही डिस्ट्रेक्ट होने लगते हैं हम अपोजेट जेंडर से इतने अट्रेक्ट हो जाते हैं कि हम सब बोच जाते हैं हमारी लाइफ का सिर्फ एक ही परपस होता है कि मुझे वो मिलनी चाहिए और फिर मिलना चाहिए बाकी जिन्दगी में और कुछ भी नहीं और यह सब कुछ आपके साथ में होता है it's normal अच्छ अच्छ लोग हम भठक जाता है तो फिर आपके अच्छ से लेकिन वो लाइफ लेसन आज़ाब को देने वाला हूँ जो लपन दो हजार साल फेले चानक के ने चंद्रगुप्त को दिया था और यकीन मानिए यह जो एडवाइस है यह आपकी सिंदगी बदल सकती है हजारों लाखों लोग की सिंदगी बजा सकती है और आपको एक महान इंसान बना सकती है यह एक एडवाइस चंद्रगुप्त मोरी एक पर एक लड़की से अट्रेक हने लगती है उनके मन में भी एक अजीब से फिलिंग आने लगती है उन फिलिंग्स की वैज़े से वो अंदर यंदर दड़बने लगती है और दवी उनों ने ये बात आचारी चानक क्यों को बताई और आचारी चानक की निस्पर कहा कि चंद्रगुपत इसमें तुम्हारी कोई गल्दी नहीं है मैंने तुम्हें कई सारी विध्यां ही सिखाई लेकिन अपने मन को कंट्रोल करने के लिए मैं तुम्हें कोई ग्यान नहीं दे पाया और खास कर इसी सम्वेधन्शिल फिलिंग्स को समान लेके बारे में क्योंकि इस पुरी यूनिवर्स का और गणित का ग्यान तो आपको कितबों में मिल जाएगा लेकिन हमारे माइन के अटेच्मेंट से जो फिलिंग्स आ रही है उसे सिरफ एक्स्पिरियंस करके ही समझा जा सकता है और तभी आचारी चान के कहते हैं कि मेरा ये माना है कि बच्चे को एक से पांस साल तक अपने दिल का टुकड़ा मान कर उसे बहुत प्यार करना चाहिए और फिर अगले पांस साल उसे कड़े अनुशाशनों डिस्रिप्टिन में रखना चाहिए और जब वो सोला साल का हो जाए तब उसे अपना दोस्त बना लेना चाहिए तो अब तुम मेरे दोस्त जंद्रों कर तो और मैं तुम्हें अपने एक्स्पिरिंस के दम पर एक गुरुष का स्त्री के लिए आकर्शन एक बोई का करल के लिए अट्रेक्शन लेकिन अगर इस अट्रेक्शन को और इसके प्रभाव को कम नहीं किया गया तो इसके बहुत बुरे रिजल्ट हो सकते हैं एक बात हमेशा याद रखना है कि दुनिया में आत्मीक जpurposeसर बड़ा कोई भयान है काममुपता से बड़ी कोई व्याधी मेー याणि कि sexuality से बड़ी कोई प्रोब्लम है और शारीक आकर्शन से बड़ा कोई शत्रून है तभी चंद्रगपताचारी चानक किसा पूछते हैं कि क्या एक male और female का मिलना हुँ पूरी बात है तभी चानक के ने कहाँ बिल्कुल बिल्कुल एक normal इंसान के लिए ये बिल्कुल normal है लेकिन जिने महान बनना है जिनोंने अपने लिए एक महान लक्षन इरधारित किया है उनके लिए ये भोधी घातक होगा ये तुम्हें अंदर से खोकला कर देगा जिनके मन पर love, attachment और attraction एडेरा जमा रखा हो वो अपने करतेवे का पालंग करने में असमर्थ हो जाते है वो हमेशा इंसिक्योर रहेगा ये किसी किसान, बिजनसमेन या फिर एक नॉर्मल इंसान के लिए साधरन हो सकता है लेकिन जिसने अखंड भारत के समराध बनने का लक्ष निरधारित किया हो उसके लिए प्यार, attraction, attachment, का मुकता उसके पतन का कारण बनती है तबी चंद्रकुप्त ने पूछा, कि आचारी कभी कभी तो लगता है किस लक्ष को पानी के लिए अगर इतना बड़ा मुल्य नहीं चुकना पड़ता तो तबी आचारी चानकी ने कहा, कि साधान मुल्य चुका कर अगर इतना बड़ा लक्ष मिल पाता तो कोई भी अखंड भारत का निर्मान कर लेता फिर ना तो किसी चानकी की जरूत होती और ना ही किसी चंद्रकुप्त की अगर आप अभीता की सुड़ी में बने हुए हो तो अब मेरी बात आप ख्यान से जुनो अगर आप नॉर्मल लाइफ ही जीना चाहते हो 30-40 एरपे की चौफ या फिर फिर कुछ छोटा मोटाई काम करना चाहते हो तो ये चीज़ आपको इतना नहीं रोकेगी लेकिन अगर आपने अपनी जिन्दगी में महान लक्ष का सपना देखा है तो शायद या आपको रोकेगी या फिर आपको बरबाद भी कर सकती है ये चीज़ आपका वो सपना जो की महिनों से और सालों से आप देख रहे थे वो मिन्टों में बरबाद करके ले जाएगी आपका ड्रीम ड्रीम रह जाएगा और किसी इंसान को पाना आपका ड्रीम बन जाएगा आपको लगता होगा कि मेरे लिए वही सब कुछ है, मेरे अंदर जोसके लिए फिलिंग से हो किसी इंसान के लिए नहीं है, लेकिन जैसा कि आचे रिचानक की जिने कहा, कि ये सिर्फ एक साधरन सा आकर्शन मातर है, ये सिर्फ हर्मोंस का खेल है, एक बार आप इसमें पढ़ और एसे ही और दाइफ चेंजिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, मैं मिलूँगा आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिन, जै भारत